Govinda 90s और अर्ली 2000s के टॉप हीरो में से एक थे। फ्रॉम कॉमेडी टू एक्शन उन्होंने हर तरह के रोल में ऑडियंस को इम्प्रेस किया। पर अक्सर फिल्म्स की शूटिंग के दौरान एक्टर्स के साथ ऐसे हादसे हो जाते हैं जो उनके दिल और दिमाग पे छप जाते हैं। आज हम आपको बताएंगे Govinda के उस ghost encounter के बारे में जिसने उनको इतना डरा दिया कि वो जान बचाने के लिए तुरंत hotel से अपने घर भाग गए। तो हुआ कुछ यूं कि एक बार एक hilly area में शूट करते वक्त Govinda जहां रह रहे थे वो उनके मुताबिक बहुत स्ट्रेंज सा hotel था। एक बार आधी रात को सोते वक्त उनकी अचानक आंख खुली और उन्होंने देखा कि एक बुढ़ी औरत उनकी छाती पर बैठी थी। घबराए हुए Govinda एकदम से उठे और night lamp ऑन किया। जैसे ही उन्होंने लाइट ऑन की वो औरत गायब हो गई। Govinda ने यह भी नोटिस किया कि उनका सब सामान चारों तरफ बिखरा पड़ा था, जबकि सोने से पहले उनका सामान परफेक्टली अरेंज था। इस हादसे ने उनके माइंड पर ऐसा असर हुआ कि शोर मचा के किसी को बुलाने की बात तो दूर, वो वहाँ से भागे और Mumbai जाकर ही सांस ली। I got so scared that I ran for my life that night and only stopped when I had reached Mumbai. Whenever I recall that incident, I get goosebumps, said Govinda while talking about that incident. क्या आपके साथ भी कभी कुछ ऐसा हुआ है? क्या आपने या आपके किसी जानने वाले ने स्पूकी एक्सपीरियंसेस फेस किए हैं? हमें लिखकर ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। ऐसी ही और एक्साइटिंग बॉलीवुड स्टोरीज के लिए subscribe to our channel and stay tuned.